Artificial intelligence ये आपके और मेरे लाइफ में, मेरे कहने का मतलब है हम सभी ह्यूमन बीइंग के लाइफ में एक बहुत बड़ा रिवोल्यूशन लाने वाला है। तो इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि भाई एआई को समझ लो, एआई को जान लो, सीख लो। और इसलिए मैंने चैट जीपीटी के ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो बनाया था, जो कि ऊपर आई बटन में आपको उसकी लिंक मिल जाएगी। और चैट जीपीटी की वजह से किन लोगों की जॉब खतरे में आ सकती है, इसके ऊपर भी मैंने लर्न मोर चैनल में हाल ही में वीडियो बनाया, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, जरूर चेकआउट करना। अब इस वीडियो में मैं आपको artificial intelligence अपने मोबाइल में, एआई बेसिकली अपने मोबाइल में कैसे इस्तेमाल करना है ये सिखाने वाला हूँ। तो इंटरेस्टेड तो वीडियो एंड तक देखिएगा, सीधी बात नो बकवास। चलिए ये वीडियो शुरू करते हैं खास। तो सबसे पहले मैं क्या कर रहा हूँ, सबसे पहले मैं मेरा मोबाइल उठा रहा हूँ, मैं प्ले स्टोर पे जा रहा हूँ। तो यहाँ पे प्ले स्टोर एप्लीकेशन मेरे मोबाइल में ओपन हो चुका है। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं टाइप करूँगा Bing chat, right. Bing chat मैंने यहाँ पे टाइप किया है और यहाँ पे इसके ऊपर मैं टैप कर रहा हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं Bing chat with AI and G P T four, ये वाला एप्लीकेशन माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से है। मैं इसे इंस्टॉल कर रहा हूँ। देखिए ये इंस्टॉल हो रहा है, लेकिन मैं आपको बताऊं कि माइक्रोसॉफ्ट दिन पे दिन कुछ ना कुछ नया इंट्रोड्यूस करते जा रहा है और यहाँ पे मोबाइल के ऊपर भी एआई आप इस्तेमाल कर सकते हैं इनके ये बिंग वाले एप्लीकेशन के अंदर। तो ये एआई मैं यहाँ पे इस्तेमाल करके आपको दिखाने वाला, प्रैक्टिकली हम देखेंगे कि इस एआई की मदद से हम कैसे पोएम लिख सकते हैं या फिर ब्लॉग लिख सकते हैं, कंटेंट कैसे लिख सकते हैं, या कोई भी प्रॉब्लम है यहाँ पे हम उसे पूछ सकते हैं। बेसिकली बहुत सारे प्रॉब्लम आप एआई को पूछ सकते हैं, तो वो प्रॉब्लम का जवाब कैसे देता है, राइट। हम इसके साथ चैट करने वाले हैं अभी। यहाँ पे मैं इस एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ। यहाँ पे ये एप्लीकेशन ओपन हो चुका है। वाओ, लोगो एनिमेटेड हो चुका है, इसे मैं अलाउ कर देता हूँ। तो यहाँ पे बिंग इस तरह से ओपन हो चुका है और नीचे आपको एक मिडल में आइकॉन दिखाई दे रहा है बी करके, राइट। तो इसके ऊपर मैं टैप करूंगा, ये बिंग चैट ओपन हो रहा है और वो पूछ रहा है आपको चूज अ कन्वर्सेशन स्टाइल। तो मैं यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ बैलेंस। आप क्रिएटिव ले सकते हैं, प्रिसाइज भी ले सकते हैं, मैं बैलेंस लेता हूँ यहाँ पे। और उसके बाद ठीक है, यहाँ पे आस्क मी एनीथिंग एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, उसके ऊपर टैप कीजिए और यहाँ पे आप अपना सवाल जो भी है पूछिए। जैसे मैं यहाँ पे कोई पोएम लिखना चाहता हूँ, आपके लिए मैं पोएम लिखना चाहता हूँ, तो मैं इसे बोलूँगा कि भाई जो मेरे व्यूअर है ये मुझे हमेशा लाइक करते, शेयर करते, जो मेरे स्टूडेंट है बेसिकली उनके लिए एक पोएम लिखना है। तो यहाँ पे मैंने एक सवाल लिख दिया है, सिंपल सा सवाल लिखा है, can you write a poem in Hindi for my students. आपके लिए एक पोएम मैं यहाँ पे एआई के ज़रिए लिखवाना चाहता हूँ। वैसे मैं भी लिख सकता हूँ, मैं कॉलेज के ज़माने में पोएम लिखता था, लेकिन अभी मैं Technology में आ गया तो मैं एआई से लिखवाऊंगा आपके लिए पोएम, खास आपके लिए। चलिए देखते हैं एआई क्या पोएम लिख रहा है। Can you write a poem in Hindi for my students, ये मेरा सवाल है। और नीचे मैं आपको दिखाई दे रहा है आंसर जनरेट कर रहा है, sure here is a poem that you can share with your students. वो हो पोएम लिख के आ रहा है, जो दिल को छू जाए वही अच्छी कविता है, जो बार बार पढ़ने पर नया सा ल-, नया सा लगे हर बार, जो आपके दिल में हो वही आपके लिए सही हो। कुछ नया करने की होड़ में पुरानी कल्पनाओं को मत भूलो, हमको भी मत भूलो, राइट। चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलो, लाइक करना भी मत भूलो। सपनों के संसार में आपका स्वागत है। हमेशा खुश रहना है तो सपनों को पूरा करना है। क्या बात है, ये मैंने नहीं, एआई ने कविता लिखी है हमारे लिए। तो बेसिकली ऐसे ढेर सारे सवाल आप एआई को पूछ सकते हैं। और नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ इमेजेस भी उसने दिए हैं जहाँ पे पोएम लिखी गई है। और आप यहाँ पे जाकर आस्क मी एनीथिंग में जाकर और भी सवाल यहाँ पे आप पूछ सकते हैं। जो सवाल आपके मन में है वो यहाँ पे पूछ सकते हैं। आप यही पोएम इंग्लिश में चाहते तो उसे इंग्लिश में भी कन्वर्ट करके ले सकते हैं, राइट। यहाँ पे आप माइक पे क्लिक करके बोल के भी सवाल पूछ सकते हैं। और ऊपर यहाँ पे इनको कॉपी करना है तो यहाँ पे छोटा सा कॉपी ऑप्शन भी आपको दिया है। साथ ही में आप एआई को बता सकते हैं कि भाई ये पोएम आपको अच्छी लगी तो ऊपर लाइक का बटन दिया है, लाइक आप कर दो, डिसलाइक अच्छी नहीं लगी तो डिसलाइक कर दो, मतलब वो अपने आप को इंप्रूव करता है। तो आप अपने यहाँ पर रिव्यू ज़रूर सबमिट करो कि भाई आपने जो सवाल पूछा उसका जवाब अगर उसने प्रॉपर दिया है तो उसे आप लाइक दो, अगर प्रॉपर नहीं दिया है तो डिसलाइक दो, ताकि वो अपने आप को इंप्रूव करे, क्योंकि वो आपके सवालों से सीख रहा है। ये ऑटोमेटिक सीखने वाली मशीन है दोस्तों, ये artificial intelligence है जो आपके सवालों के ऊपर काम करता है। आप जैसे चैट करते जाओगे वैसे वो जवाब देते जाएगा और आप चैट को लाइक करोगे तो उसे समझ में आएगा कि भाई ये चैट का आंसर जो है मैंने प्रॉपर दिया है, तो ये इंप्रूव होते जा रहा है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा एआई टूल का इस्तेमाल करो अपने काम में। तो आप बोलोगे यार सर मैं तो दिन भर एक्सेल में काम करता हूँ, मैं एआई कैसे इस्तेमाल करूँगा। मैं आपको बताऊँ, एक्सेल के अंदर आप एआई इस्तेमाल कर सकते हैं। चैट जीपीटी का यूज़ करके आप एक्सेल के कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम को, कॉम्प्लेक्स फॉर्मूला को सॉल्व कर सकते हो। और इसके लिए मैंने एक कोर्स डिज़ाइन किया है जो कि आपको मेरे एप्लीकेशन के ऊपर मिलेगा। सबसे पहले बता दूं कि भाई ये जो कोर्स मैंने डिज़ाइन किया ना चैट जीपीटी इन एक्सेल, ये कोर्स मैंने पहले थाउजेंड स्टूडेंट्स के लिए बस नाइन रुपीज़ में अवेलेबल करके रखा है। मैं चाहता हूँ कि ये कोर्स आप सीखें, आप थोड़ा सा स्मार्ट बने, ज़माने के साथ आगे बढ़े, क्योंकि अगर आपको आपकी जॉब सेव करनी है तो आपको एआई सीखना पड़ेगा। और एआई अगर आप सीखते हो तो आपकी जॉब खतरे में नहीं है, सिंपल सी बात है, राइट। तो आपको एआई सीखना पड़ेगा। Chat GPT in Excel course बस नौ रुपये में आपको सीखने मिला मेरे एप्लीकेशन के ऊपर पहले थाउजेंड स्टूडेंट के लिए। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो एप्लीकेशन की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, या फिर आप प्ले स्टोर पर जाओ, स्किल कोर्स सर्च करो, वहाँ पर आप स्किल को सर्च करते एप्लीकेशन मिलेगा, डाउनलोड इंस्टॉल करो और फिर वो कोर्स आप वहाँ से सीख सकते हैं। Chat GPT in Excel with course completion certificate के साथ आपको वहाँ पे कोर्स मिलने वाला है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो ज़रूर चेकआउट कीजिए। और भी ढेर सारे कोर्सेस है, अगर आप मेरी टीचिंग स्टाइल पसंद करते हो तो वहाँ से और भी कोर्सेज आप इनरोल करके सीख सकते हैं। फिलहाल तो चैट जीपीटी मोबाइल में कैसे इस्तेमाल करना, एक छोटा सा मुझे लगा कि यार ये इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे दूँ, तो यहाँ पे मैंने ये इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश की। कोशिश कैसे लगी मुझे ज़रूर बताना, कमेंट करना, लाइक करना, शेयर करना, इतना ही कहूँगा। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल भी करना है यार। Bye bye.